Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और angular 11 की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि angular को हम setup और install कैसे कर सकते हैं। Setup से मेरा मतलब है कि क्या क्या चीज़ें पहले हमें चाहिए होती हैं इसको रन करने के लिए और उसके ऊपर काम करने के लिए। हमें चाहिए होता है node, npm, CLI। तो हम लोग ये देखेंगे कि node npm कैसे install कर सकते हैं पहले और बाद में angular CLI जिसको हम कहते हैं कमांड लाइन इंटरफेस, ये भी install करेंगे। पहली एप्लीकेशन को हम install करके उसको रन करके भी देखेंगे कि ब्राउज़र के ऊपर सक्सेसफुली रन किस तरीके से होती है, राइट। सो पहली चीज़ नोड और npm install करने के लिए आपको जाना ब्राउज़र में और यहाँ पर लिखना है नोड। डायरेक्टली नोड लिख लो गूगल के अंदर या फिर node dot node J S dot O R G के ऊपर डायरेक्ट भी जा सकते हो। यहाँ पे आपको दो वर्जन मिलेंगे, एक मिलेगा स्टेबल वर्जन जो थोड़ा सा पुराना मिलेगा, एक मिलेगा आपको लेटेस्ट वर्जन। इसके अंदर हो सकता है कि एक तो बग हो, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा हमेशा स्टेबल वर्जन के ऊपर जाओ और इस पर क्लिक करेंगे हम, और जैसे इस पर क्लिक करेंगे इसकी Installation स्टार्ट हो जाएगी, राइट। और राइट, ये मैंने शायद पहले install करा था। सो राइट, जैसे ही install होता है उसके बाद में जैसे ये डाउनलोड होता है हम इसको फिर से install करेंगे, राइट। और ये बेसिकली डाउनलोड हो चुका है, आप फोल्डर में जाके डायरेक्टली अब इसको डाउनलोड वाले फोल्डर में मिल जाएगा बेसिकली अगर आप विंडोज़ यूज़ कर रहे हो तो। और यहाँ से इसको डायरेक्टली install कर सकते हो। जब Installation करोगे तो आपसे कुछ क्वेश्चन भी पूछेगा स्टार्टिंग के अंदर। सो नेक्स्ट करते हैं। अब ये बोलता है कि आपको रिपेयर करना है, चेंज करना है। इसका रीज़न ये है कि मेरे पास पहले से ही नोड install था, आपके केस में ये वाला पॉपअप नहीं आएगा, राइट। सो आप चेंज कर लो या रिपेयर कर लो, आपकी मर्जी है, राइट। मैं जस्ट क्लिक कर देता हूँ रिपेयर के ऊपर, आपको इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ये आपसे ये ऐसा क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं, राइट। सो जैसी चीज़ पूछता है उसके बाद में एक दो चीज़ें ये पूछेगा बीच में कि क्या आपको कुछ जो हेल्पिंग लाइब्रेरीज होती है उनको install करना है नहीं करना है, आप चाहो तो उनके लिए मना भी कर सकते हो, राइट। और आप ये एक स्टेप चल रहा है, देखो अभी के लिए आपका स्पेस वगैरह देख रहे हैं कितना स्पेस मुझे चाहिए होता है और कितना इसके अंदर है, उसके बाद में प्रोसेस कर लेता है। एक दो सिस्टम के अंदर अगर आपके सिस्टम में रैम वगैरह कम है तो चांसेस हैं कि आपको ये रिस्टार्ट वगैरह करने के लिए भी बोले, राइट। तो उस केस में आप इसको रिस्टार्ट कर लेना, कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। और npm install करने के लिए क्या करना पड़ेगा, npm install करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, node js के साथ npm अपने आप install हो जाता है, राइट। और उसके बाद में जैसे install होता है तब तक हम इसका वेट नहीं करेंगे, हम लोग हमारे नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं angular CLI के लिए, राइट। तो आपको गूगल में लिखना है angular CLI, इसका मतलब होता है कमांड लाइन इंटरफेस। और जैसे आप यहाँ पे जाओगे तो फर्स्ट लिंक के ऊपर जाना है, यहाँ पे आपको दो तीन कमांड बताएगा। वैसे इसकी काफ़ी सारी कमांड होती हैं, यहाँ पे क्लिक करोगे ना गेट स्टार्ट के ऊपर तो यहाँ पे देखोगे इसके अंदर काफ़ी सारी कमांड्स होती हैं जैसे जैसे स्क्रॉल करोगे, बट वो चीज़ें हमें बाद में आएंगी, पूरे कोर्स के अंदर सारी कमांड सीख लेंगे हम जिन जिन की जरूरत पड़ेगी। इनिशियल लेवल के ऊपर हमें ये चार कमांड ही चाहिए होती हैं, राइट। चार कमांड इनफ होती हैं हमारा प्रोजेक्ट को install करके एक बार रन करने के लिए। करेंगे क्या क्या बता देता हूँ, ये जस्ट थोड़ा टाइम ले ही रहा है अभी Installation के अंदर, राइट। सो सबसे पहली कमांड होगी ये angular CLI को install करेगी, दूसरी हमारी angular की एप्लीकेशन बनाएगी, तीसरी के अंदर हम उस फोल्डर के अंदर जाएंगे और ng serve उसकी डेवलपमेंट बिल्ड को रन करेगा हमारे ब्राउजर के ऊपर, राइट। So let's wait.
सो node install हो गया, इसको हम फिनिश कर सकते हैं। अब हमें पता कैसे चलेगा कि कौन सा वर्जन install हुआ है कौन सा नहीं, और install हुआ भी है या नहीं हुआ है, राइट। तो डायरेक्टली आप कमांड लाइन के ऊपर जा सकते हो कहीं से भी ओपन करके, और यहाँ पे लिख सकते हो नोड माइनस वी। जैसे ही आप ये करोगे तो आपको देखो 14.15.1 ये वर्जन आपको मिल गया है, और यहाँ पे आप देख सकते हो यही वर्जन यहाँ पे 14.15.1, राइट। दैट्स ग्रेट, ये चीज़ हमारी install हो गई है। अब आपको install करना है angular CLI। Angular CLI की कमांड डायरेक्टली आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो, राइट। अच्छा, npm install हुआ कि नहीं हुआ, सो npm भी देख सकते हैं, npm minus v, right. So ये भी देखिए, अब आप ये मत सोचना कि दोनों का वर्जन सेम क्यों नहीं है, N P M, N P M का और नोड का वर्जन हमेशा अलग अलग ही होता है, राइट। सो अब जब ये वाली कमांड चलाओगे आप तो इसके अंदर आपको एक चीज़ दिख रही है यहाँ पे माइनस जी। माइनस जी का मतलब होता है ग्लोबल। आप किसी भी फोल्डर में ये वाली कमांड चलाओ, उसके बाद में angular CLI, Angular की जो कमांड लाइन होती है ना, वो पूरे सिस्टम में, सी ड्राइव में, डी ड्राइव में, डाउनलोड्स में, डेस्कटॉप पे, कहीं पे भी कमांड्स यूज़ कर सकते हो, राइट। सो जस्ट मुझे यहाँ पे इसको कॉपी करने दो, लेट मी कॉपी इट, और अब लोग हम, हम लोग इसके ऊपर पेस्ट कर देंगे, राइट। और ये install होना स्टार्ट करेगा। सेम कमांड, ये वाली सेम कमांड आपकी यूज़ होती है उबंटू सिस्टम के अंदर भी। तब भी आप माइनस जी करोगे तो एक बार हो सकता है सिस्टम का पासवर्ड मांगे, अदरवाइज विंडोज़ वगैरह के अंदर ऐसे पासवर्ड मांगता नहीं है, तो कोई इशू है नहीं, राइट। सो लेट्स इसको install होने देते हैं, तब तक मैं वीडियो पॉज कर देता हूँ ताकि हमारा टाइम ख़राब ना हो। सो, यहाँ पे angular CLI है वो भी install हो चुकी है, राइट। सो, यहाँ पे लिखते हैं एक बार के लिए ng। जैसे ही यहाँ पे आप ng लिखोगे, अगर ये आपको बोलता है कि अननोन कमांड, तो उसका मतलब है कि यहाँ पे आपका uh, जो ng है वो install नहीं हुआ है। बट अगर आपको कुछ कमांड्स दे देता है, इसमें कुछ एरर नहीं आता, दैट मीन्स आपका जो angular CLI है वो अच्छे से install हो गया है, राइट। सो अब मैं इसको यहाँ से बंद करता हूँ और डैशबोर्ड के ऊपर जाता हूँ, right. Let me go on dashboard, और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं CMD के ऊपर। अब मैं यहाँ पे एक मेरा प्रोजेक्ट install कर, करता हूँ, राइट। कमांड क्या है इसके लिए, ng, जो हमारी कमांड लाइन, हम बेसिकली जब भी आप angular CLI की कोई भी कमांड लाइन यूज़ करोगे ना, उसके अंदर आपको स्टार्टिंग में लगाना है ng न्यू, यानी कि एक नया प्रोजेक्ट बना रहे हैं और आपके प्रोजेक्ट का नाम, राइट। तो आपको जस्ट लिखना है ng न्यू, और लेट से मेरे प्रोजेक्ट का नाम है ब्लॉग angular, या फिर angular ब्लॉग भी कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। और ये अब क्या करेगी, पूरा का पूरा angular का setup यहाँ पे install करके दे देगी। कुछ क्वेश्चंस पूछेगी आपसे, लेट से ये पूछ रही है यहाँ पे कि स्टिकर चेक लगाना है क्या, इसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा कि क्या ऑप्शन क्या होता है। इसके लिए अभी के लिए येस या फिर नो, जो मर्जी कर दो, कोई कोई फ़र्क नहीं पड़ता। राउटिंग, और बाद में कुछ CSS से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। बेसिक टाइम पे जब पहली बार install कर लो, कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि एक के अंदर आपको बिल्कुल ही अलग angular मिलेगी, एक के अंदर बिल्कुल अलग मिलेगी, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा, बस कुछ फीचर कम ज़्यादा हो सकते हैं, राइट।
सो जैसी install होती है बाद में इसको हम रन करके देखेंगे इसके फोल्डर के अंदर जाके, राइट। सो, हमारी ऐप भी install हो गई है। सो, जब ये ऐप install हुई है तो एक फोल्डर बना दिया आपको यहाँ पे दिखेगा जिस नाम से आपने एप्लीकेशन बनाई थी, राइट। सो, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सी डी ब्लॉग angular वाले फोल्डर के अंदर जाना और यहाँ पे अगर आप इसको एडिटर में ओपन करना चाहते हो ना और विजुअल स्टूडियो कोड है तो यहाँ से ओपन कर सकते हो या फिर डायरेक्टली भी वहाँ से भी ओपन कर सकते हो, डायरेक्टली ओपन करके जो भी आप एडिटर यूज़ कर रहे हो वहाँ से, और यहाँ पे ओपन फोल्डर करके भी, राइट। तो यहाँ पे इतनी सारी फाइल्स हैं, इनके बारे में बात करेंगे हम आने वाली वीडियो के अंदर, बट अभी के लिए हम लोग इसको स्टार्ट करके देखते हैं, राइट। स्टार्ट करने के लिए आपको जस्ट लिखना है एन जी, जैसे कि मैंने आपको बताया था हर एक कमांड के पहले आपको एन जी लगाना है, एन जी सर्व। और एन जी सर्व क्या करेगी, आपकी एक डेवलपमेंट बिल्ड बनाएगी और ये बिल्ड आपको आपकी एप्लीकेशन है उसको यहाँ पे ब्राउज़र के ऊपर रन करवाने में हेल्प करेगी, राइट। सो फर्स्ट टाइम में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेगी आप, आ, हो सकता है दो तीन मिनट भी ले ले according to system RAM and system configuration, बाद में थोड़ी सी जल्दी स्टार्ट हो जाया करेगी, राइट। सो यहाँ पे हमारा Angular का प्रोजेक्ट कंपाइल भी हो गया सक्सेसफुली। अब आपको यहाँ पे लिखना है जस्ट लोकल होस्ट और यहाँ पे फोर टू ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो प्रोजेक्ट है यहाँ पे रन हो रहा है और ब्लॉग Angular ये हमारे एप्लीकेशन का नाम भी है। आने वाली वीडियो के अंदर में ये देखेंगे कि पहला पेज ये कहाँ से आ रहा है, फोल्डर स्ट्रक्चर, फाइल स्ट्रक्चर, सारी बातें डिस्कस करेंगे। So that's it for this video. कुछ कंफ्यूजन है, कुछ समझ नहीं आ रहा तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ लो, इंस्टाग्राम के ऊपर भी पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Bye bye, take care, God bless you.